आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं प्रीवियस ईयर पेपर के Reasoning सीरीज का पार्ट टू। इससे पहले हमने जो है पार्ट वन कवर करा था। पार्ट वन में हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेके क्वेश्चन नंबर फाइव तक के कवर कर चुके हैं। तो स्टार्ट करते हैं पार्ट टू से। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ध्यान से आपको कवर करना है question. Complete the series A C E G B D F H. तो नेक्स्ट टर्म क्या आएगी इसके अंदर हमें ये फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हमें एनालिसिस करना पड़ेगा कि इन दोनों सीरीज़ का पैटर्न क्या है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो इस सिचुएशन में क्या है, फर्स्ट में हम बात करते हैं जो स्टार्ट हो रही है फर्स्ट टर्म वो स्टार्ट हो रही है ए से, और सेकंड में हम बात करें तो किससे स्टार्ट हो रही है, बी से। फिर हम इसकी सेकंड टर्म देखते हैं, सी से स्टार्ट हो रही है, फिर इसकी सेकंड टर्म किससे स्टार्ट हो रही है, डी से स्टार्ट हो रही है। तो अब हमें देखिए इस पैटर्न को कैसे कवर करना है। फर्स्ट टर्म इसकी स्टार्ट हो रही है ए से, ठीक है, और इसके बारे में बात करें तो फर्स्ट टर्म इसकी किससे स्टार्ट हो रही है, बी से। तो हमने यहाँ पे लिख लिया फर्स्ट का ए, सेकंड का बी, और फिर थर्ड यहाँ क्या आना चाहिए, सी। नेक्स्ट हम एनालिसिस करते हैं, क्या लिखा है इस पे, सी, तो हमने यहाँ सी लिख दिया। फिर इसकी सेकंड टर्म किससे स्टार्ट है, डी से, तो हमने यहाँ डी लिख दिया। तो इसकी सेकंड टर्म किससे स्टार्ट होगी, आप ध्यान से देखिए, ए बी सी, तो ये सी डी, यहाँ पर क्या आ जाएगा, ई। नेक्स्ट हमें आगे ऐसे ही देखना है, ये किससे स्टार्ट है, ई। नेक्स्ट यहाँ पे एफ, तो यहाँ क्या आएगा, जी। अब सेम हमें इसमें देखना है, फिर क्या दिया हुआ है इसमें, जी, और फिर एच और फिर आई। तो यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो ऑप्शन हमारा इसमें क्या बना, सिक्स का डी, इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन बन गया। यहाँ से हमें ध्यान से हमें पहचानना है इसमें पैटर्न्स क्या दिया हुआ है। तो हमने जब इस पैटर्न्स को ध्यान से चेक करा तो तीनों पैटर्न हमें समझ आए। फर्स्ट में हमें इसमें लिखा हुआ है कि ए सी ई जी, फिर बी डी एफ एच, तो हमें यहाँ पे ए लिखा है, फिर इसमें ऑप्शंस क्या आया सेकंड बी, तो हमें फिर यहाँ क्या लिखना चाहिए, सी। फिर ऐसे ही हमने सी डी और फिर यहाँ क्या आएगा, ई, और फिर ई एफ, तो यहाँ क्या आना चाहिए, जी। ठीक है, तो ये ऐसे आप इस सीरीज़ का पैटर्न एनालिसिस कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चंस काफ़ी आसान था। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो गया डी सी ई जी आई। ठीक है, आइए नेक्स्ट देखते हैं question number seven. If France is coded as N C E F R A and Canada as A D A C A N, then how will you code medicine. तो सबसे पहले हमें समझना पड़ेगा कि जो फ्रांस को कोड किया है वो N C E F R A कैसे लिखा है और कनाडा को जो कोड किया है वो कैसे लिखा है, A D A C A N. तो आइए हम पहले जो है फ्रांस लिखते हैं, F R A N C E. तो फ्रांस को कोड जो किया है वो किया है N C E N C E F R A. तो आइए अब हम ध्यान से देखते हैं क्या पैटर्न है। अगर हम देखें इसके स्टार्टिंग के जो थ्री अल्फ़ाबेट्स हैं, स्टार्टिंग के थ्री अल्फ़ाबेट इसके लास्ट अल्फ़ाबेट बन गए और इसके लास्ट के जो थ्री अल्फ़ाबेट हैं ये फर्स्ट अल्फ़ाबेट बन गए। ये समझ आया? स्टार्टिंग के three alphabet F R A last के थ्री अल्फ़ाबेट बन गए कोड में और लास्ट के जो थ्री अल्फ़ाबेट हैं वो स्टार्टिंग के थ्री अल्फ़ाबेट बन गए। आइए सेम हम कनाडा में चेक करते हैं। अगर यही सेम पैटर्न है तब हम मेडिसिन को ईजिली लिख पाएंगे। तो कनाडा में भी क्या पैटर्न होना चाहिए? लास्ट के जो थ्री अल्फ़ाबेट हैं वो ए डी ए होना चाहिए और स्टार्टिंग के जो थ्री अल्फ़ाबेट है वो लास्ट में होना चाहिए सी ए एन। तो हम अगर कोड को ध्यान से देखें, कनाडा का कोड वही लिखा हुआ है, ध्यान से चेक कीजिए। कनाडा को क्या लिखा है? A D A C A N. तो स्टार्टिंग के थ्री कोड लास्ट के थ्री कोड बन गए और लास्ट के थ्री कोड स्टार्टिंग के थ्री कोड बन गए। सेम कनाडा में सी ए एन लास्ट में चला जाएगा और ए डी ए स्टार्टिंग में आ जाएगा। तो कोड क्या बन गया? A D A C A N. तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ये सिचुएशन में हो गया। अब हम बात करते हैं फिर मेडिसिन को कैसे कोड करेंगे। देखिए M E D I C I N E. तो अगर हम देखें मेडिसिन में, तो मेडिसिन में जो अल्फ़ाबेट है वो एट अल्फ़ाबेट है। अगर हम इसको दो पार्ट में डिवाइडेड करें, देखिए दो पार्ट में हमें डिवाइड करना पड़ेगा, जैसे फ्रांस को और कनाडा को दो पार्ट में डिवाइड किया, एक तरीके से तीन तीन पार्ट लिए, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट। तो मेडिसिन को आप कोड करेंगे तो एम ई डी आई और सी I N E, ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो पहले क्या आएगा, जो स्टार्टिंग के सॉरी जो लास्ट के अल्फ़ाबेट है वो पहले आ जाएंगे सी I N E और एम ई डी आई लास्ट में आ जाएगा। तो इसका कोड क्या बन गया, C I N E M E D I. तो देखिए यहाँ पे पहले लास्ट के फोर अल्फ़ाबेट्स पहले आ जाएंगे, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और अगर हम देखें फिर उसके बाद जो है फर्स्ट के जो फोर अल्फ़ाबेट है वो लास्ट में आएंगे, पर इस ऑप्शन में नहीं है, तो डी ऑप्शन नहीं है आपका, ना ही ये ऑप्शन है आपका और ना ही ये ऑप्शन है। तो इसका इसमें हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B C I N E M E D I, ठीक है। तो आपको इस पैटर्न को अच्छे से समझ के रखना है, इस पैटर्न का क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये समझ आ गया होगा आपको। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number eight, if code for name is, अब देखिए नेम का कोड मेंशन है यहाँ एन ए एम ई। अब नेम का जो कोड लिखा है वो लिखा है one three two six one four double two. अब देखिए नेम का कोड मेंशन है one three two six one four double two. अब हम ध्यान से देखें, अगर हम नॉर्मल सिचुएशन में बात करें तो हम ए को जो अल्फ़ाबेट कोड देते हैं वन, पर अगर हम इसमें ध्यान से देखें तो ए को जो अल्फ़ाबेट कोड दिया गया है वो दिया गया है ट्वेंटी सिक्स, एन को दिया गया है थर्टीन, एम को दिया गया है फोर्टीन और ई को दिया गया है ट्वेंटी टू। यानी अगर हम देखें ए को ट्वेंटी सिक्स दिया है, इसका क्या मतलब है, ए को 26 दिया। इसका मतलब यह है कि जो अपोजिट ऑर्डर में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो अल्फ़ाबेट को दिया गया, जैसे हम लिखते थे जेड को 26, तो अब हमें जेड को 26 नहीं लिखना, अब हमें लिखना है ए को 26 मानना है। यानी अब जो अल्फ़ाबेट की काउंटिंग होगी वो कैसे होगी, ए हो जाएगा हमारा 26, बी हो जाएगा हमारा 25, ऐसे ही करके आप जो है लास्ट तक के चले जाएंगे, और जेड क्या हो जाएगा 1। ठीक है, तो अब हम इसमें बात करते हैं कि टी का कोड क्या होगा, ई का कोड क्या होगा, ए का कोड क्या होगा और एम का कोड क्या होगा। तो टी का कोड क्या होगा, जब आप काउंटिंग करेंगे तो आपको पता चल जाएगा टी का कोड 7 होगा। अब बात आती है ई का कोड क्या होगा। देखिए अब 7 तो यहाँ तीनों ऑप्शन में है। ठीक है, अब देखिए ई का कोड तो आप यहीं से देख सकते हैं, ई का कोड क्या है 22, तो 7 के बाद होना चाहिए 22। तो देखिए यहीं पर ऑप्शन आपका आ गया। तो 8 का हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए। ठीक है, तो आप ऐसे ईजिली चेक कर पाएंगे, आपको बस कोड पता होने चाहिए अच्छे से। आप अल्फ़ाबेट सीरीज़ के जब क्वेश्चंस आए तो आप वहाँ नंबरिंग लिख लीजिएगा। सबसे पहले एनालिसिस कीजिएगा कि पैटर्न किस वे में लिखा है। अल्फ़ाबेट जैसे इसमें देख सकते हैं हम अल्फ़ाबेट ए को 1 डिनोट करते हैं, बी को 2। ठीक है, तो हमें पहले पैटर्न को समझना है। अब इसमें हमें क्या करना है, अपोजिट ऑर्डर में जाना है, यानी अल्फ़ाबेट ए को हमें 26 देना है, फिर ऐसे ही अल्फ़ाबेट बी को 25, फिर ऐसे ही सी को 24। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 8 का हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा A. Next question, question number 9, the following four words are arrange in alphabetically order, which word will come at the second place. अब यहाँ पे आपको चार अल्फ़ाबेट दिए हुए हैं, चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। ठीक है, अब इसमें से हमें बताना है कि सेकंड प्लेस पे कौन सा वर्ड आएगा। आपको डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो आइए अब हम सबसे पहले इसमें चेक करते हैं कि वर्ड्स क्या-क्या लिखे गए हैं। अगर हम देखें तो E L E C T, electric, elector और इलेक्ट्रोड। तो अगर हम देखें ध्यान से ई एल ई सी टी ये तो चारों में ही कॉमन है। तो सबसे पहला अल्फ़ाबेट अगर हम बात करें डिक्शनरी के अकॉर्डिंग कौन सा होगा, ई एल ई सी टी। अगला अल्फ़ाबेट इसमें जो है क्या होना चाहिए, देखिए अब हम अगला अल्फ़ाबेट अगर हम बात करें तो ई एल ई सी टी ये तो आएगा। अब इसमें से कोई सा भी आ सकता है, पर आएगा कौन सा हमें देखना है पास में अल्फ़ाबेट कौन सा है। अब हमें टी के बाद सबके वर्ड चेक करने पड़ेंगे। देखिए यहाँ पे टी के बाद क्या लिखा है आर, यहाँ टी के बाद क्या लिखा है ओ, और यहाँ टी के बाद क्या लिखा है आर। अब हमें देखना है आर पहले आता है या ओ, तो आप देखेंगे ओ पहले आता है क्योंकि O P Q R, R बाद में आता है। तो पहले कौन सा वर्ड अरेंज होएगा, इलेक्ट्रो, ये वाला होएगा। ठीक है, तो फर्स्ट अल्फ़ाबेट यहीं से हमें मिल गया। देखिए ऑप्शन हमें यहीं मिल गया, हमें बाकी वर्ड अरेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि पूछा है सेकंड प्लेस पे कौन सा वर्ड आएगा। ठीक है, तो सेकंड प्लेस पे कौन सा वर्ड आने वाला है, बी। ठीक है, तो आप इसको जब अरेंज करेंगे तो फर्स्ट प्लेस पे आपको पता चल गया ये ऑप्शन आ रहा है, सेकंड प्लेस पे आप देखेंगे ये ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, थर्ड प्लेस पे ये ऑप्शन आएगा और फोर्थ प्लेस पे ये ऑप्शन आएगा। ठीक है, तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शन हो गया 9 का B. Next question, question number 10, अब देखिए कभी-कभी ये क्वेश्चन आ जाता है, select the combination of number so that the letter arrange will form a meaningful word. अब यहाँ पे आपको दे रखा है H N R C A B और एच का कोड दे रखा है वन, एन का कोड दे रखा है टू, आर का कोड दे रखा है थ्री, सी का कोड दे रखा है फोर, ए का कोड दे रखा है फाइव और बी का कोड दे रखा है सिक्स। तो यहाँ पे आपको कोड मेंशन है। अब आपको मीनिंगफुल वर्ड बनाना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल, जैसे जैसे यहाँ पे क्वेश्चंस लिखा हुआ है, अब इस सिचुएशन में आपको ऑप्शन देखने हैं और उसके अकॉर्डिंग आंसर जाना है। तो आइए हम पहले जो है ऑप्शन ए में ये कोड फिट करके देखते हैं। देखिए यहाँ पे तो टू का कोड क्या है, एक तरीके से टू की जगह लिखना है हमें एन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया टू की जगह एन। अब फाइव की जगह क्या लिखना है, फाइव की जगह लिखना है ए। नेक्स्ट थ्री की जगह क्या लिखना है, आर. फोर की जगह क्या लिखना है, देखिए यहाँ फोर की जगह क्या है, सी। ठीक है, नेक्स्ट हमें देखना है वन की जगह, वन की जगह क्या है, देखिए एच। नेक्स्ट बचा सिक्स, तो सिक्स किसके लिए, सिक्स का कोड बी। तो देखिए क्या ये कुछ वर्ड बना, नहीं। तो क्वेश्चन नंबर वन का, क्वेश्चन नंबर टेन का वन ऑप्शन नहीं हुआ। आइए अब हम ऑप्शन डी टिक करके देखते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी टिक करके देखते हैं। तो सिक्स का कोड क्या है, सिक्स का कोड है बी। आप बी का कोड सिक्स कह लीजिए या सिक्स का कोड बी कह लीजिए, बात एक ही है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं थ्री। अब थ्री के रिप्लेस में हमें क्या लिखना है, आर लिख दिया हमने। फाइव ए, ठीक है। नेक्स्ट अगला टू, तो टू एन। नेक्स्ट अगला फोर, तो फोर्थ सी, और उसके बाद अगला वन, वन क्या है, एच। तो आप ये देखेंगे, रीड करेंगे तो आप क्या वर्ड, वर्ड बन गया मीनिंगफुल, ब्रांच। तो B R A N C H. तो इसका हमारा इसमें करेक्ट ऑप्शंस क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर टेन का डी ब्रांच। ठीक है, अगर इस टाइप के क्वेश्चन आए तो आपको इस तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है एग्जाम में। ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। अब ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है। ठीक है, ये आपको क्वेश्चंस करना है, अच्छे से आपको करना है, बहुत आसान क्वेश्चन है, कोई मुश्किल नहीं है। आपको इसको कवर करना है, आपको इसको कवर करके आपको आंसर्स कमेंट करना है कि इसका करेक्ट ऑप्शंस क्या होगा। अब हम बात करते हैं कि जो मैंने आपको होमवर्क क्वेश्चन दिया था पार्ट वन में, उसका करेक्ट ऑप्शंस क्या है। ठीक है, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, बाकी इसका पीडीएफ Telegram अपलोड कर दिया जाएगा। तो आइए अब हम बात करते हैं होमवर्क, जो मैंने आपको पार्ट वन में आपको होमवर्क दिया था। तो पार्ट वन में होमवर्क क्या था, find the wrong term in the series. तो जितने भी बच्चों ने कमेंट करे हैं, ज़्यादातर बच्चों के आंसर्स करेक्ट हैं। अब एक दो बच्चों से आंसर जो है थोड़े से करेक्ट नहीं हुए, वो शायद उन्हें समझ नहीं आया होगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आप समझ लीजिए कि आंसर इसका करेक्ट क्या होगा। तो जिन बच्चों ने इसका आंसर करेक्ट टिक करा है वो टिक करा है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन इसका करेक्ट ऑप्शन है। अब कैसे, अब अगर हम इस पैटर्न्स को ध्यान से देखें, देखिए सेवन 11, 13, 15, 19, 23। तो मैंने आप लोगों को कहा था जब रॉन्ग टर्म वाले क्वेश्चन हो तो आपको सबसे पहले पहचानना है इसमें कहीं ऐसा तो नहीं है सारे के सारे इवन नंबर हो, या फिर सारे के सारे ऑड नंबर हो और एक इवन नंबर हो, या हो सकता है सारे के सारे प्राइम नंबर हो एक ना हो। मैंने ये चीज़ें आपको बताई थी। तो इसमें जो पैटर्न लग रहा था वही लग रहा था जो मैंने आपको बताया था प्राइम नंबर वाला। तो आप ध्यान से देखेंगे सेवन भी प्राइम नंबर है, इलेवन भी प्राइम नंबर है, थर्टीन भी प्राइम नंबर है, नाइनटीन भी प्राइम नंबर है और ट्वेंटी थ्री भी प्राइम नंबर है, लेकिन फिफ्टीन क्या है, प्राइम नंबर नहीं है। तो इसलिए हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हुआ, बी फिफ्टीन। ठीक है, अब बच्चों ने ट्वेंटी थ्री टिक करा। अब ट्वेंटी थ्री टिक कर, हो सकता है कि क्या रीज़न से टिक करा, देखिए अब इसमें हम पैटर्न्स को भी देख सकते हैं। पैटर्न्स को भी अगर हम देखें तो पैटर्न कई बच्चे सोच लेते हैं कि हम इसे पैटर्न से क्वेश्चन कर लें कि सेवन, सेवन में इलेवन प्लस हुआ, सॉरी सेवन में फोर प्लस हुआ इलेवन हो गया, इलेवन में फोर प्लस हुआ फिफ्टीन आना चाहिए था, लेकिन फिफ्टीन नहीं आया तो थर्टीन यहाँ पर आया हुआ, इसलिए थर्टीन रॉन्ग हो गया। तो ये पैटर्न आपको नहीं लगाना है। चलिए मान लीजिए आपने ये चीज़ टिक कर दिया कि यहाँ पे फिफ्टीन नहीं आना चाहिए था, ठीक है, सॉरी फिफ्टीन आना चाहिए था और थर्टीन लिख दिया है, लेकिन अगर यहाँ फिफ्टीन आता तो यहाँ पर नाइनटीन होना चाहिए ना, तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है फिफ्टीन, फिर तो फिफ्टीन भी रॉन्ग टर्म हुई। और फिर इस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पे फिर ये तो आगे के सारे ही रॉन्ग टर्म हो गए ना। तो एक दो बच्चों ने ये जो डाउट पूछा था कि जो है कि थर्टीन क्यों नहीं रॉन्ग है या फिफ्टीन रॉन्ग है, ये तो आप लोगों को समझ आ गया, लेकिन थर्टीन क्यों नहीं रॉन्ग है अब आपको समझ आ गया होगा। अगर आप थर्टीन को रॉन्ग कहेंगे तो आगे के पैटर्न्स भी फिर रॉन्ग हो जाएंगे अगर आप प्लस कर रहे हैं तो। देखिए मैं एक बार आपको करके दिखाता हूँ। सेवन में आपने फोर प्लस किया इलेवन, इलेवन में फोर प्लस किया फिफ्टीन, फिफ्टीन में फोर प्लस किया नाइनटीन, नाइनटीन में फोर प्लस किया ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री में फोर प्लस किया ट्वेंटी सेवन। तो अब देखिए यहाँ पर फिफ्टीन और यहाँ क्या है थर्टीन, मान लीजिए ये रॉन्ग टर्म है, पर यहाँ पर फिर नाइनटीन होना चाहिए ना, लेकिन यहाँ पर तो फिफ्टीन है, फिर तो ये भी रॉन्ग हो गई। अब फिर यहाँ क्या होना चाहिए ट्वेंटी थ्री, तो ये चीज़ है। तो इस पैटर्न्स को आपको समझने के लिए क्या करना था, मैंने आपको बता दिया कि क्या करना था। इसमें आपको देखना था कि सारे के सारे क्या हैं। अब देखिए सेवन, इलेवन, थर्टीन, नाइनटीन, ट्वेंटी थ्री, ये सारे के सारे प्राइम नंबर है, लेकिन फिफ्टीन प्राइम नंबर नहीं है। ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया बी फिफ्टीन। तो मैंने आपको सही तरीके से ये ऑप्शंस बता दिया। ठीक है, तो आइए अब मैं आपको एक बार और होमवर्क दिखाता हूँ। तो ये एक होमवर्क क्वेश्चन आपको करके रखना है अच्छे से और इसका आंसर्स आपको कमेंट करना है। मिलते हैं फिर पार्ट थ्री में Reasoning सीरीज़ के। Thank you.